Hi everyone, this is Veronica. आज हम पढ़ेंगे कि central और स्टेट गवर्नमेंट्स जो हैं वो wheat को कैसे प्रोक्योर करती हैं, क्या प्रोसेस है, क्या स्केल है, क्या शेयर है, इसके बारे में हम डिटेल में जानेंगे। आपकी कोई भी क्वेरी हो आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं फेसबुक, इंस्टाग्राम या टेलीग्राम पे। पीडीएफ आपको सिर्फ और सिर्फ मेरे टेलीग्राम चैनल पे ही मिलेगा। बाकी StudyIQ पे आप कोई भी कोर्स लेना चाहते हैं तो आप मेरा डिस्काउंट कोड यूज़ कर सकते हैं वीरो थ्री थ्री, इस पर थर्टी थ्री परसेंट ऑफ आपको मिलेगा। अब देखिए, wheat की बात रिसेंटली हम इसलिए भी बहुत कर रहे हैं क्योंकि रशिया यूक्रेन क्राइसिस जो चल रहा है तो wheat काफ़ी न्यूज़ में है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा एक्सपोर्ट जो wheat का है यूक्रेन और, अ, रशिया से होता था एक मेजर शेयर ग्लोबली, अ, लेकिन अब वहाँ से जैसे सैंक्शंस लगे हैं रशिया पे और नहीं ये हो पा रहा, तो कहीं ना कहीं इंडिया का भी हम एज अ अपॉर्चुनिटी देख रहे थे कि क्या इंडिया एक्सपोर्ट कर पाएगी, इस चीज़ का बेनिफिट ले पाएगी। तो wheat जो है वो काफ़ी न्यूज़ में रही है बिकॉज ऑफ दिस कॉन्फ्लिक्ट। लेकिन यहाँ पे हम थोड़ा कॉन्फ्लिक्ट से अलग बात कर रहे हैं, Procurement की बात कर रहे हैं कि wheat को central गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट किस तरह से प्रोक्योर करती है। प्रोक्योर करना क्या होता है कि, अ, अ, जो central गवर्नमेंट है या स्टेट गवर्नमेंट है वो फार्मर्स से खरीदते हैं wheat को, ऑब्टेन करते हैं, उसको हम Procurement बोलते हैं। पूरा क्या प्रोसेस है वो मैं आपको डिटेल में बताऊंगी। काफ़ी स्टेट्स हैं हमारी country में, किस तरह से होता है, सेंटर में कैसा होता है। अब देखिए, centre procures wheat by paying MSP announced for the crop. MSP क्या होता है? मिनिमम सपोर्ट प्राइस। तो सेंटर अनाउंस करती है कि कितना पैसा वो देगी, मिनिमम सपोर्ट प्राइस वो फार्मर्स को क्या देगी, स्टेट्स को क्या देगी wheat लेने के लिए, या कोई भी क्रॉप जिसके लिए MSP अनाउंस किया जाता है कि कितने प्राइस पे वो चीज़ खरीदी जाएगी। तो दो सिस्टम्स हैं इसके हमारे देश में। एक है आपका सेंट्रलाइज्ड सिस्टम, जिसको, अ, centralised one also called non decentralised procurement system. Centralised one को हम क्या बोलते हैं? नॉन डीसीपी, और डिसेंट्रलाइज्ड को हम क्या बोलते हैं? डीसीपी। तो दो सिस्टम है, नॉन डीसीपी और डीसीपी, इनको हम डिटेल में पढ़ेंगे। अ, प्रिंट मीडिया में भी आप इसके बारे में कहीं बार पढ़ सकते होंगे कि wheat procurement thirty percent down हुई, अ, गवर्नमेंट का कितना मिलियन टन का कितना, अ, वो पेमेंट कर रहे हैं, हर बार डिसाइड किया जाता है। पहले हम देखते हैं non DCP. Non DCP is non decentralised procurement system. Okay, इस सिस्टम के अंदर क्या होता है, fci का रोल होता है। fci क्या है? Food corporation of India.
जो डायरेक्टली, दो चीज़ें हैं देखिए नॉन डीसीपी के अंदर, जो डायरेक्टली या फिर स्टेट गवर्नमेंट की एजेंसीज बनी है। तो दो चीज़ें हैं, एक है डायरेक्टली वर्ड यूज ध्यान में रखिए और दूसरा है आपका स्टेट गवर्नमेंट की एजेंसीज जो wheat को खरीदती हैं, प्रोक्योर करती हैं परचेज सेंटर्स से। ये परचेज सेंटर जो है, खरीदने के जो सेंटर्स बनाए होते हैं, इनको स्टेट्स में इस्टेब्लिश किया जाता है अलग-अलग पैरामीटर्स पे कि क्या मॉइस्चर है जो wheat खरीदी जा रही है, लस्चर कितना है, कितने ब्रोकन ग्रेन्स हैं, तो इस तरीके से लिया जाता है। डायरेक्टली लेंगे या स्टेट एजेंसीज के थ्रू लेंगे, लेकिन परचेज सेंटर्स से जो इस्टेब्लिश किए गए हैं स्टेट में। पंजाब और हरियाणा में फार्मर्स क्या करते हैं, अपना जो क्रॉप है जैसे wheat होगा उसको central एजेंसी को वो बेच देंगे या स्टेट एजेंसी को बेचेंगे थ्रू अरहतियाज। अब ये अरहतियाज क्या है, कमीशन एजेंट्स हैं। तो एजेंट्स रहते हैं, वो फार्मर्स एजेंट्स को बेचते हैं और आगे गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट, central गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट से ये एजेंट्स डील करते हैं। सो, ये हमने बात की आपके नॉन डीसीपी सिस्टम की। और जो wheat प्रोक्योर करते हैं स्टेट एजेंसीज, जब स्टेट प्रोक्योर करती है wheat को, उसको फिर fci को दे दिया जाता है स्टोर करने के लिए या ट्रांसपोर्टेशन करने के लिए कंज्यूमिंग स्टेट्स, जो बाकी स्टेट्स हैं जहाँ पे ज़रूरत है wheat की या जो भी स्कीम्स आगे चल रही हैं, स्टेट एजेंसीज fci को दे देती हैं, इधर फॉर स्टोरेज और ट्रांसपोर्टेशन। अब जो fci है ये एक central नोडल एजेंसी है wheat procurement की, और ये जो कॉस्ट, जो wheat ली जाती है उसकी कॉस्ट देती है स्टेट एजेंसीज को, यानी पेमेंट जो है वो की जाती है। So I hope this is very simple and clear non DCP method क्या है। दूसरा मेथड है आपका डिसेंट्रलाइज्ड Procurement या जिसको डीसीपी कहा जाता है। अब ये जो सिस्टम है इसको लेट नाइनटीन नाइन्टीज़ में लाया गया था लोकल Procurement को प्रमोट करने के लिए, लोकल लेवल पे ऑब्टेन किया जाए उसको प्रमोट करने के लिए और इससे ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट और टाइम को बचाने के लिए। यहाँ पे जो स्टेट गवर्नमेंट है या जो एजेंसीज हैं वो प्रोक्योर करती हैं, फार्मर्स से लेंगी वो wheat को। यहाँ पे मैं wheat बोल रही हूँ बट यू नो Procurement के लिए कोई भी क्रॉप हो सकता है। प्रोक्योर करेंगी, स्टोर करेंगी और डिस्ट्रीब्यूट करेंगी wheat, ठीक है, against the centre's allocation for targeted PDS, जो भी आपके पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम सेंटर ने एलोकेट किए हैं उस पे वो उसको प्रोक्योर करके या तो स्टोर करेंगी या डिस्ट्रीब्यूट करेंगी, या जैसे हमारे वेलफेयर स्कीम्स चल रहे होते हैं यहाँ तो सारा काम कौन करेगा, स्टेट करेगी। वीकर सेक्शंस जो है विद द स्टेट, स्टेट में जो वीकर सेक्शंस हैं, जो स्टेट के पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम्स हैं, उनमें वो wheat बांटी जाएगी या स्टोर की जाएगी। यहाँ पे अगेंस्ट द सेंटर एलोकेशन यानी जो भी टारगेटेड आपके पीडीएस सिस्टम चलते हैं। सो ये डिसेंट्रलाइज्ड मेथड में होगा। अब लेकिन यहाँ पे भी एक कैच है, जो एक्सेस स्टॉक्स बच जाएंगे स्टेट के पास या उसकी एजेंसीज के पास, फिर वो fci को भी दे सकती हैं। पहले तो उसको अपने स्टेट में यूटिलाइज करने की कोशिश करेंगी, एक्सेस स्टॉक्स को वो fci को देंगी, central जो पूल करता है, सेंटर जो अलग-अलग स्टेट से लेता है उसमें वो दे देंगी। अब यहाँ पे जितना भी खर्चा स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा किया जाता है Procurement पे, स्टोरेज पे या डिस्ट्रीब्यूशन पे, अंडर डिसेंट्रलाइज सिस्टम इसको सेंटर रीइम्बर्स कर देती है, फिर से उनको, अ, स्टेट को पैसे दे दिए जाते हैं। So this is your DCP system. तो I hope दोनों चीज़ें आपको यहाँ पे समझ में आई होंगी। अब नेक्स्ट है रोल ऑफ कमीशन एजेंट्स। जो कमीशन एजेंट्स हैं उनका क्या रोल है। पहली बात कि apart from paying MSP, centre यहाँ पे जो इनकी कमीशन है एजेंट्स की, इसको भी रीइम्बर्स करती है, एडमिनिस्ट्रेटिव चार्जेस को रीइम्बर्स करती है, मंडी की जो लेबर चार्जेस हैं, ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस हैं, गनी बैग कॉस्ट है, जो भी छोटी-छोटी आपकी कॉस्ट कस्टडी की आती है, मेंटेनेंस की आती है, उसको रीइम्बर्स किया जाता है MSP के साथ-साथ। अब यहाँ पे जो कॉस्ट है एक्सेस स्टॉक्स की, जो ज़्यादा स्टॉक्स हैंड ओवर किए जाते हैं fci को, उनको भी रीइम्बर्स किया जाता है स्टेट गवर्नमेंट को या उनकी एजेंसीज को, जैसे भी सेंटर की पॉलिसी रहती है। अब Procurement एजेंसीज जितनी भी बनाई गई हैं, जो भी एजेंसीज हैं, वो ये इंश्योर करती हैं कि ये जो स्टॉक्स हैं इनको मंडीज तक लाया जाए, यानी जो भी लाया जाए, यानी जो भी फार्मर्स इसको मंडी तक ला रहे हैं उनको खरीदा जाए, जो भी स्पेसिफिकेशंस रूल्स यहाँ पे फिक्स किए गए हैं गवर्नमेंट के द्वारा, और फार्मर्स को कंपेल ना किया जाए, क्योंकि MSP में आपका कोई ना कोई प्राइस जो है वो डिसाइड किया गया है, तो एटलीस्ट फार्मर्स को नुकसान ना हो कि उनको MSP से कम प्राइस में अपना जो क्रॉप है वो बेचना पड़े, ताकि फार्मर को एक अच्छा प्राइस जो है वो मिल पाए। लेकिन यहाँ पे फार्मर पे है, अगर फार्मर को MSP से कोई ज़्यादा प्राइस दे रहा है, प्राइवेट ज़्यादा पैसे दे रहा है, तो farmers are free to sell, वो उसको भी बेच सकते हैं। अब कितनी स्टेट से wheat जो है वो सेंटर पूल में ली जाती है, तो मेन पर्पस क्या है Procurement का central पूल के लिए, कि country का फूड सिक्योरिटी बना रहे, क्योंकि हमारे बहुत सारे वेलफेयर प्रोग्राम्स चलते हैं या इंटरनेशनल कोई क्राइसिस हो जाता है, अ, तो इसके लिए हम फूड सिक्योरिटी चाहते हैं कि फूड वीकर सेक्शंस को अफोर्डेबल प्राइजेस में मिलता रहे। क्योंकि देखिए कई बार क्राइसिस हो जाते हैं तो आप देखते हैं खाने की चीज़ों के प्राइजेस अभी भी यही हो रहा है, इन्फ्लेशन हो रही है, ऊपर चले जाते हैं, but you know government tries कि हम फूड सिक्योरिटी अपनी बना के रखें, इसलिए सेंटर पूल करती है। तो 15 स्टेट्स हैं जहाँ से Procurement लिस्ट में central पूल के लिए और कॉन्ट्रीब्यूशंस यहाँ पे की जाती हैं। 7 of the states are negligible, उनके कॉन्ट्रीब्यूशन बहुत नेग्लिजिबल है। मेनली आपकी जो बड़ी स्टेट्स यहाँ पे भेजती हैं वो है पंजाब, हरियाणा, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, राजस्थान। ये मेन कॉन्ट्रीब्यूटर्स हैं central पूल के लिए। बिहार भी कॉन्ट्रीब्यूट करता है कुछ एक्सटेंट तक, लेकिन लास्ट सीजन में ही उन्होंने किया है। अब कितना wheat प्रोक्योर किया जाता है central पूल के लिए fci के द्वारा हर साल? तो अगर रिकॉर्ड्स की देखें तो fci 2011 से 2021 तक जो Procurement हुआ वो बिटवीन कितना था, 25 टू 40% ऑफ टोटल wheat प्रोडक्शन। जितना भी wheat टोटल प्रोडक्शन प्रोड्यूस हुआ था उसका 25 से 40% जो है वो central पूल में प्रोक्योर किया गया। लेकिन फिर ये डबल भी हुआ लास्ट एक डिकेड से अगर आप देखेंगे, अ, 22.5 मिलियन टन्स wheat प्रोक्योर की गई 2011 में और 43.3 मिलियन इन 2021, तो डबल हुआ है। करंट सीजन का Procurement अभी आपका चल रहा है। Food grain procurement lakh metric tons में, अब ये पैडी का wheat का आप देख सकते हैं कि ये सोर्स fci से लिया गया, इसका आप स्क्रीनशॉट डेटा जो है यूज़ कर सकते हैं। नाउ, uh, क्या अब ये चीज़ है कि कितना wheat प्रोड्यूस होगा उसमें से कितना प्रोक्योर किया जाएगा, क्या उसका कोई रेशो है? तो देखिए 2011 में टोटल प्रोडक्शन wheat की थी 88 million tons, while it was around 109 million tons 2021 में। तो 2011 में 88 मिलियन टन्स थी और 21 में कितनी थी आप देख सकते हैं, इंक्रीज हुई है। अब गवर्नमेंट का Procurement 26% था 2011 में और 21 में 40% था। प्रोक्योर जो ग्रेन किया गया उसको एक्सपोर्ट के लिए यूज़ किया गया, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम्स के लिए यूज़ किया गया और स्टॉक जो इमरजेंसी पीरियड के लिए हम स्टोर करके रखते हैं उसके लिए भी उसको स्टोर करके रखा गया। रिमेनिंग जो 60% प्रोडक्शन था वो सीधा सीधा wheat रिलेटेड जो भी बिजनेसेस देश में चल रहे होते हैं, बेकरी इंडस्ट्री चल रही होती है, वहाँ वो चला जाता है। और फार्मर्स भी कुछ wheat को खुद की कंजम्पशन के लिए भी रखते हैं। तो यानी जो भी wheat प्रोड्यूस हो रही है उसको मार्केट में भी बेचा जाता है, गवर्नमेंट भी प्रोक्योर करती है, खुद की सेल्फ कंजम्पशन के लिए भी फार्मर्स रखते हैं। अब अलग-अलग स्टेट्स का क्या पूल है? पंजाब नंबर 1 रहा है wheat कंट्रीब्यूटर central पूल में, मोस्टली नंबर 1 रहता है। इस स्टेट ने अपना कंट्रीब्यूशन इंक्रीज भी किया है, 2011 में 102.09 लाख टन्स था और 21 में 132.22 लाख टन्स हुआ। हरियाणा ने भी इंक्रीज किया है 63.47 से 84.93 लाख टन्स सेम पीरियड में, 11 और 21 की हम बात कर रहे हैं, 10 साल का गैप लेके हम देख रहे हैं। मध्य प्रदेश का कंट्रीब्यूशन 35.38 लाख टन्स था 11 में और, अ, हाईएस्ट जंप किया है 129.42 लाख टन्स 2020 में। एंड, uh, लास्ट ईयर अगर आप देखेंगे 128.16 लाख टन्स रहा है। उत्तर प्रदेश का 16.45 से 56.41, राजस्थान का 4.76 से 23.40 लाख टन्स जो है सेम पीरियड में इंक्रीज हुआ है। अब यहाँ पे हम MSP की बात की, MSP क्या है? MSP एक तरह का मार्केट इंटरवेंशन है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यूज़ करती है ताकि एग्रीकल्चरल प्रोड्यूसर्स जो हैं उनके प्राइजेस, उनको कोई यू नो फार्मर्स को बचाने के लिए, फार्मर्स को एक अच्छा प्राइस मिले, इसलिए MSP रहता है। सोइंग सीजन के शुरू में ही अनाउंस कर दिया जाता है कि किस क्रॉप का क्या प्राइस रहेगा जिस पे लिया जाएगा। और देखिए MSPs are announced at the at the beginning of sowing season for certain crops on the basis of recommendations of Commission for Agricultural Cost and Prices. जैसे Commission for Agricultural Cost and Prices बताता है उस हिसाब से इसको डिसाइड किया जाता है, फिक्स किया जाता है, और प्रोड्यूसर को प्रोटेक्ट करने के लिए, फार्मर्स को प्रोटेक्ट करने के लिए, ताकि अगर कुछ ऐसा हो जाए कि प्राइजेस बहुत ज़्यादा गिर जाएं, बम्पर प्रोडक्शन हो अगर, तो उसको बचाने के लिए MSP इंट्रोड्यूस किया जाता है मार्केट प्राइस को कंट्रोल करने के लिए। So I hope this is clear to you. अब MSPs किस तरह से लिए जाते हैं, यहाँ पे कैलकुलेशन का दिया, not so important but you can still go through it कि सेंटर किस तरह से फिक्स करती है MSP को CACP के कहने पे। आ, इसमें सारा कैश, क्या क्या एक्सपेंसेस कवर होते हैं, एक्चुअल कॉस्ट क्या रहती है, क्या क्या इंक्लूड किया जाता है, और MSP क्या, इस तरह का एनालिटिकल क्वेश्चन भी आ सकता है कि कितना इफेक्टिव है आजकल के टाइम पे MSP, है भी इफेक्टिव या नहीं है। Procurement एजेंसीज अगर आप देखेंगे तो FCI, food corporation of India, और दूसरा कॉटन कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, ये central नोडल एजेंसी है, ये कॉटन के लिए बेसिकली उसको, उसके ऑपरेशंस को सपोर्ट करने के लिए है। Now the question is, who among the following recommends the MSP and issue prices for paddy and wheat? Commission for Agricultural Cost and Prices, NABARD, NITI Aayog और ये Ministry of Agriculture and Farmers Welfare. आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं या टेलीग्राम में आप पोल में पार्टिसिपेट करके आंसर जान सकते हैं। बाकी कोर्सेज के लिए यू कैन विजिट वेबसाइट और कोर्सेज EMI पे भी अवेलेबल हैं। Thank you so much.